दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि यूजीसी नेट परीक्षा क्या है। दोस्तों, अगर आप यूजीसी नेट परीक्षा देना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि यूजीसी नेट परीक्षा क्या है, यूजीसी नेट परीक्षा के लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, यूजीसी नेट परीक्षा के लिए आपकी उम्र सीमा जो है वो क्या होनी चाहिए, यूजीसी नेट परीक्षा की एग्जाम Fees क्या होती है, यूजीसी नेट परीक्षा की तैयारी आपको कैसा करना है, यूजीसी नेट परीक्षा में Selection Process क्या होती है, यूजीसी नेट एग्जाम का सिलेबस क्या होता है और यूजीसी नेट परीक्षा के फायदे क्या होते हैं, वो सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो से देने वाली हूँ दोस्तों। तो एंड तक मेरा ये वीडियो जरूर देखें। दोस्तों, यूजीसी नेट परीक्षा क्या होती है? तो दोस्तों यूजीसी नेट का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रांट कमीशन, जिसको हिंदी में यूनियन ग्रांट कमीशन कहते हैं, और नेट का फुल फॉर्म है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी हिंदी में नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट कहते हैं, जिसे साधारण भाषा में हम यूजीसी नेट भी कहते हैं। दोस्तों, यूजीसी नेट परीक्षा कंप्यूटर द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं में से ही एक है, जिसे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए द्वारा आयोजित की जाती है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है और जिसकी स्थापना भारत सरकार के द्वारा 1956 में की गई है। दोस्तों, अगर आप किसी कॉलेज में प्रोफेसर बनना चाहते हैं, चाहे वह सरकारी कॉलेज हो या फिर प्राइवेट कॉलेज हो, इसके लिए आपको यूजीसी नेट जो कि ऑनलाइन परीक्षा है उसे क्वालिफाई करना आवश्यक होता है, तभी आप किसी कॉलेज या विश्वविद्यालय में प्रोफेसर या शिक्षक बनने की योग्यता हो पाते हैं। दोस्तों, यह परीक्षा एक राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा मानी जाती है, जिसे पोस्ट ग्रेजुएशन विद्यार्थी के किसी भी मन पसंदीदा विषयों के अनुसार इस परीक्षा को दे सकते हैं और यह परीक्षा साल में 2 बार आयोजित की जाती है, जिसे क्रमशः जून और दिसंबर में आयोजित की जाती है। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि यूजीसी नेट परीक्षा के लिए क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले तो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए और कंपलसरी आपके ग्रेजुएशन में 55% आने चाहिए, तब भी आप इस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई रहेंगे। और दोस्तों, अगर आप आरक्षित वर्ग में आते हैं तो आपको इसमें 5% अंकों की छूट दी जाती है। और इसके अलावा आपका शिक्षण के प्रति काफ़ी लगाव होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस परीक्षा के माध्यम से विद्यार्थी के शिक्षण अनुसंधान के विषय में पूर्ण जानकारी प्रदान की जाती है और आप में पढ़ाने की कला होनी आवश्यक है, ताकि सामने वाला आपकी भाषा को अच्छी तरीके से समझ सके और समझ सके। दोस्तों, जिस भी विषय से आप यूनिट टेस्ट क्वालिफाई करना चाहते हैं उस विषय में आपको अच्छी खासी नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है।
दोस्तों, अब हम जानेंगे कि यूजीसी नेट परीक्षा के लिए उम्र सीमा क्या है। दोस्तों, अगर आप यूजीसी नेट परीक्षा को देना चाहते हैं तो इसमें प्रोफेसर या सहायक प्रोफेसर के लिए कोई भी आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है, किंतु अगर आप यूजीसी नेट क्वालिफाई करके जूनियर रिसर्च के पद पर काम करना चाहते हैं तो इसके लिए न्यूनतम आयु 30 साल होनी चाहिए दोस्तों, तभी आप इस परीक्षा के लिए एलिजिबल कहलाएंगे। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि यूजीसी नेट एग्जाम की Fees कितनी होती है। दोस्तों, अगर कोई भी उम्मीदवार यूजीसी नेट परीक्षा देना चाहते हैं तो सबसे पहले उन्हें यूजीसी नेट परीक्षा का नोटिफिकेशन आने के समय ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होता है, जिसके लिए सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों को 1000 भुगतान करना होता है और वहीं सामान्य श्रेणी के LWS और OBC non criminal के अभ्यर्थियों को 500 और बाकी उम्मीदवारों को जो SC ST category से बिलोंग करते हैं उन्हें 250 का भुगतान करना पड़ता है। दोस्तों, अब Fees के बारे में तो जान लिया, बट यूजीसी नेट परीक्षा की तैयारी कैसे करते हैं वो अब जानेंगे। दोस्तों, जो भी उम्मीदवार यूजीसी नेट परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो उसके मन में सबसे पहला प्रश्न यह होता है कि यह परीक्षा की तैयारी कैसे करें। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको कुछ टिप्स दूंगी। दोस्तों, पहले तो आप अपना टाइम टेबल बना लीजिए और उन्हें फॉलो कीजिए और किसी भी विषय की पढ़ाई पूर्वक उसके सिलेबस की अच्छी तरह से देखें और उसी के रूप में नोट्स बनाएं और उसी से पढ़ें। दोस्तों, मॉक टेस्ट आप कोई भी देते रहे और ज़्यादा से ज़्यादा पिछले साल के प्रश्नों को हल करते रहे, तभी आप एक अच्छे एग्जाम दे पाएंगे। और अपने विषय की रिवीजन आप करते रहे और जिस भी टॉपिक में आपको ज़्यादा परेशानी होती है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि उस विषय की टॉपिक में ज़्यादा समय दें ताकि आपको चीज़ें अच्छी तरह से समझ में आए। दोस्तों, पढ़ते वक्त स्ट्रेस को अपने पर हावी ना होने दें और कभी भी लगातार पढ़ाई ना करें। बीच बीच में ब्रेक लेते हुए पढ़ाई करें, जिससे आपका दिमाग शांत रहेगा दोस्तों और आपको चीज़ें याद रहेगी। दोस्तों, अपने आप को हेल्दी रखें, क्योंकि जब हम हेल्दी नहीं होते हैं तो हमारा शरीर फुर्तीला नहीं होता है और हमारा मस्तिष्क का भी काम नहीं करता है, तो आप हेल्दी रहा करिए। दोस्तों, पढ़ाई करने का मतलब यह नहीं है कि हम सोना भूल जाएं। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको अच्छी नींद भी काफ़ी आपको आवश्यक है, क्योंकि इससे आपका कंसंट्रेशन पे बुरा असर पड़ता है। इसीलिए पढ़ाई के साथ साथ नींद भी अच्छी तरह से आप ले लें। जिस भी विषय में से आप नेट क्वालिफाई करना चाहते हैं उस विषय और सामान्य ज्ञान से संबंधित नई नई जानकारी आप लेते रहे। दोस्तों, दोस्तों, अब हम जानेंगे कि यूजीसी नेट परीक्षा में सिलेबस का क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करें। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि नेट की परीक्षा वैसे ही उम्मीदवार दे सकते हैं जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है और उसमें कंपलसरी 55% मार्क्स उसके होने चाहिए, तभी वो अच्छे से पढ़ पाएंगे। अगर उसके 45% भी आते हैं तो वो परीक्षा के लिए एलिजिबल नहीं कहलाएगा। दोस्तों, जो सेकंड है वो है यूजीसी नेट की एग्जाम 2 बार होती है। दोस्तों, इसके अलावा यह जानकारी आपके लिए प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है कि नेट का सर्टिफिकेट मिलने के बाद 2 साल के अंदर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री मिल जाती चाहिए। दोस्तों, अब जानते हैं कि इसका Selection Process क्या है। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यह एक ऑनलाइन एग्जाम है जिसमें 2 पेपर होते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि यूजीसी नेट टोटल कितने मार्क्स का होता है। तो दोस्तों, पहला पेपर जिसमें 50 प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें अधिकतम 100 अंक का पेपर होता है, और वहीं दूसरा पेपर जिसमें 100 प्रश्न पूछे जाते हैं वो 200 नंबर का होता है। यानी आपको समझ में आ गया होगा कि प्रत्येक प्रश्न 2-2 अंकों के होते हैं और यह परीक्षा बहुविकल्पी यानी ऑब्जेक्टिव टाइप होती है, जिसे काफी सावधानी से हल करना जरूरी है। साथ ही इसमें अच्छी बात यह होती है कि इस परीक्षा में माइनस मार्किंग का कोई भी प्रावधान नहीं है और यह परीक्षा आप हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में से किसी में भी दे सकते हैं। फोर्थ है विषय को चुने। दोस्तों, किंतु ध्यान रहे कि अगर आपका मुख्य विषय हिंदी है तो आपको पेपर सिर्फ हिंदी में ही देना होगा और अगर आपका मुख्य विषय अंग्रेजी है तो आपको पेपर अंग्रेजी भाषा में ही देना होगा। दोस्तों, फिफ्थ है प्रश्न किसी विषय में पूछे जाते हैं। दोस्तों, इसके बाद हमारे मन में सबसे पहला प्रश्न यह होगा कि इन दोनों पेपर में प्रश्न किस विषय से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको यह बता दें कि पेपर 1 जिसमें 10 यूनिट होते हैं और जिसमें आपसे teaching aptitude, research aptitude, comprehension, communication, mathematical reasoning and aptitude, logical reasoning, data interpretation, information and communication technology, development and environment और हायर Education सिस्टम जैसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों, वहीं दूसरी ओर आपसे पेपर 2 में जिस भी विषय में आप यूजीसी नेट क्वालिफाई करना चाहते हैं उस विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसलिए आप जिस विषय से यूजीसी नेट क्वालिफाई करना चाहते हैं उस विषय में आपको काफ़ी जानकारी रखना होगा, तभी आप यूजीसी नेट परीक्षा क्वालिफाई कर पाएंगे। दोस्तों, सिक्स्थ है पीएचडी की पढ़ाई जारी रखें। दोस्तों, अगर आप यूजीसी नेट परीक्षा पास कर लेते हैं तो आपके उसके बाद आप पीएचडी करते हुए आगे की पढ़ाई भी जारी कर सकते हैं, नहीं तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर या लेक्चरर के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, दोस्तों, किंतु आपके लिए यह अच्छा होगा कि आप नेट क्वालिफाई करने के बाद आगे की पढ़ाई जारी रखें, क्योंकि नेट का सर्टिफिकेट होना भी पर्याप्त नहीं होता है, क्योंकि किसी किसी परीक्षा में नेट क्लियर करने के बाद पीएचडी करने वाले लोगों को ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती है। इसलिए आप अपनी पढ़ाई जारी रखें ताकि आपको भविष्य में अच्छे पद मिल सके। सेवेंथ है प्रोफेसर के पद के लिए अप्लाई करें। दोस्तों, इसके बाद आप किसी भी महाविद्यालय में प्रोफेसर के पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें क्वालिफाई कर उस पद को नियुक्त हो सकते हैं। दोस्तों अगर आप यूसीजी नेट, अब हम जानेंगे यूजीसी नेट एग्जाम का सिलेबस। दोस्तों, अगर आप यूजीसी नेट एग्जाम सिलेबस के सभी सब्जेक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें www.ugc.ac.in/netsyllabus_aspx। आप इस पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि यूजीसी नेट परीक्षा के फायदे क्या होते हैं। तो दोस्तों, आपके पास नेट का सर्टिफिकेट लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो जाता है, जबकि अगर आप जेआरएफ जैसे परीक्षा के पास करते हैं तो इसकी वैलिडिटी मात्र 3 साल की होती है। दोस्तों, अगर आप नेट क्वालिफाई करने के बाद आगे की पढ़ाई कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो भी उम्मीदवार को यूनिवर्सिटी लगभग 10 से 12 हज़ार प्रति माह छात्रवृत्ति प्रदान करती है। और यदि आप आईटीआई के जैसे संस्थान से पीएचडी कर लेते हैं तो यह राशि जेआरएफ के बराबर हो जाती है, यानी उसके दौरान 30 या 35 हज़ार प्रति माह छात्रवृत्ति आपको मिलती है। इसीलिए यह कहा जा सकता है कि नेट क्वालिफाई करने के बाद आपको आगे की पढ़ाई के लिए पैसे की चिंता करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर आप नेट क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी के में बिना एंट्रेंस एग्जाम दिए पीएचडी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही मैं नए नए वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी। और अगर आपको ये देखना है कि आपको कोई चीज़ें नहीं समझ आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो और आप मुझे बताइए कि मैं कौन से टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ। धन्यवाद दोस्तों।